हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। स्वागत है आप सबका हमारे चैनल Gaon Ki Housewife में। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक अमेजिंग आइडिया लेकर आई हूँ। आज मैं यूज़ करने वाली हूँ पैंट के कटे हुए टुकड़े का। जब भी हम पैंट की लेंथ कटाते हैं तो हम क्या करते हैं कि उस टुकड़े को हम टेलर के पास ही छोड़ देते हैं, लेकिन मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं करती हूँ। उस टुकड़े को हमेशा साथ में लाती हूँ। ऐसे ही करते करते मेरे पास देखिए इतने सारे टुकड़े हो गए हैं, जिसका आज मैं अलग अलग तरीक़ों से यूज़ करने वाली हूँ। तो आप लोग वीडियो को एंड तक देखना। तो यहाँ पे मैंने एक टुकड़े को ले लिया है जिसकी लंबाई है सेवन इंच और चौड़ाई है सिक्स पॉइंट फाइव इंच। अब हम इसे उल्टी साइड पर पलट लेंगे क्योंकि हमें उल्टी साइड से ही सिलाई करना है। अब ये जो सिलाई है उसे हम आमने सामने रखेंगे दोनों साइड की सिलाइयों को, और उसके बाद हमें देखिए यहाँ से यहाँ तक स्टिच करना है। अब देखिए स्टिचिंग हो गई। अब हमें यहाँ पे वन इंच लंबाई में और उसके बाद वन इंच चौड़ाई में इस तरीके से मार्क कर लेना है। उसके बाद हमें इस तरीके से बॉक्स बना लेना है और हमें इसकी कटिंग कर लेनी है, यानी वन इंच का हमें एक स्क्वायर कट कर लेना है। इसी तरीके से हम दूसरे कॉर्नर को भी कट करेंगे, लेकिन उसके लिए हमें मार्क नहीं करना होगा। यहाँ पे हम उसी टुकड़े को रख कर और उसी के साइज का कट कर लेंगे। इसे बनाना बहुत आसान है और आप लोग भी इसे मिनटों में बना सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से हमने इसे कट कर लिया है। अब दोनों साइडों को देखिए इस तरीके से हमें इसे पकड़ना है और स्टिच कर देना है। इसी तरीके से दूसरी साइड भी हमें कर लेना है। तो देखिए सिलाई हमारी हो गई है। अब हम इसे सीधी साइड पर पलट लेते हैं और पलटने के बाद हम इसे अच्छे से सेट कर लेंगे। इसके कॉर्नर को इस तरीके से निकाल लेंगे। तो देखिए हमारा प्यारा सा ऑर्गेनाइज़र रेडी हो चुका है। बिना किसी झंझट के सिर्फ एक मिनट दो मिनट में ये बन जाता है। तो आप इसमें कोई भी चीज़ स्टोर करके रख सकते हैं। एक प्यारा सा बास्केट हमारा रेडी हो चुका है। आप इसका यूज़ कोई भी चीज़ स्टोर करने के लिए, छोटी मोटी चीज़ों को ऑर्गेनाइज करने के लिए कर सकते हैं। तो आई होप ये आइडिया आपको पसंद आया होगा। अब जो नेक्स्ट आइडिया है उसके लिए मैंने एक टुकड़ा और लिया है और एक लिया है राउंड शेप का ढक्कन, और आपको भी कोई ढक्कन या फिर बाउल ले लेना है और इस तरीके से मार्क कर लेना है। उसके बाद हमें इसे काट लेना है और काटने के बाद देखिए यहाँ पे दो सर्कल हमें मिला है। अब हमने ली है एक स्ट्रिप और इसे हमें देखिए उल्टी साइड पर रखकर इस तरीके से राउंड में इसे अटैच करना है। तो ये देखिए हमने अटैच कर लिया इस तरीके से। अब हम इसे सीधी साइड पर पलट लेंगे और इसे डबल फोल्ड करते हुए हम पूरे राउंड में इसकी सिलाई कर देंगे। तो ये देखिए ये रेडी हो चुका है। इसी तरीके से हम दूसरा पीस भी रेडी कर लेंगे। तो देखिए दोनों पीस हमारा रेडी हो चुका है और काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा है। इसका इस्तेमाल आप कप मैट के रूप में कर सकते हैं। जब भी हम बेड पे चाय वगैरह देते हैं तो हमारा दाग धब्बा लग जाता है बेडशीट पे, लेकिन इस तरीके से अगर आप कप मैट का यूज़ करेंगे तो दाग वगैरह नहीं लगेगा। तो आई होप आपको ये आइडिया भी पसंद आया होगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट आइडिया की तरफ। अब नेक्स्ट आइडिया के लिए मैंने यहाँ पे दो टुकड़ा ले लिया है सेम कलर का और इसके साइडों के हम इस तरीके से कटिंग कर देंगे। यहाँ पे जो हार्ड सिलाई होती है इसे हम निकाल देंगे, नहीं तो हमारी सुइयाँ टूट जाती हैं और हमें इतनी ही लेंथ चाहिए। तो इस तरीके से हम दोनों जो पीस है उसका जो ये हार्ड वाला पार्ट है इसे हम निकाल लेंगे। आप चाहें तो इसे ओपन भी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे जल्दी हो जाएगा, मैं यहाँ पे काट कर ही निकाल दूँगी। तो देखिए एक साइड से कट कर दिया, अब दोनों साइड से हम इस तरीके से कट करके इसे निकाल देंगे। इसी तरीके से हम दूसरे पीस का भी कट करके निकाल देंगे। तो यहाँ पे दो पीस हमारा मिल गया है। ये दोनों पीस सेम साइज़ का है। तो अब हमें यहाँ पे कितनी लेंथ रखनी है तो किसी चीज़ से हमें मार्क करना होगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने यूज़ किया है मोबाइल का और हमें इसी के साइज़ का बनाना है। तो मोबाइल को इस तरीके से रखकर हम जो एक्स्ट्रा कपड़ा है साइडों से उसे कट कर लेंगे। और इस जगह पे हमने मोबाइल को रखा है जहाँ पे हमारी जो सिलाई है बीच वाली वो बीच में आए, तो हम दोनों साइड से ही कपड़ा को कट करेंगे ताकि जो बीच वाली सिलाई है तो बीच में आएगी तो अच्छा लगेगा, साइडों से आएगी तो अच्छा नहीं लगेगा। तो इस तरीके से हम देखिए कट कर लिए हैं एक पीस को। अब दूसरे पीस को भी हम उसके ऊपर रखकर इस तरीके से कट कर लेंगे सेम साइज का। तो इस तरीके से देखिए ये टुकड़ा भी हमने कट कर लिया है। अब जो ऊपर की सिलाई है इसे हमें ओपन कर लेना है, जो मोहरी की सिलाई है। उसके बाद बीच में देखिए हमने लिया है एक चेन और उस चेन को हमें देखिए इस तरीके से अटैच कर लेना है दोनों पीस पे। तो ये देखिए जिप को हमने अटैच कर लिया है। अब हम ये फिर से एक बार देखेंगे कि जो लंबाई हमारी थी वो साइज़ की थी, लेकिन चौड़ाई को हमने यहाँ पे अभी मेज़र नहीं किया था। तो जो एक्स्ट्रा चौड़ाई यहाँ पे आ रही है इसे भी हम कट करके निकाल देंगे। इसी तरीके से हम दूसरे साइड का भी जो एक्स्ट्रा चौड़ाई है उसे हम कट करके निकाल देंगे, क्योंकि हमें मोबाइल के साइज़ का ही बनाना है। तो ये काफ़ी अच्छा साइज़ होता है, इसमें मोबाइल भी आ जाता है और पैसे वगैरह भी आप रख कर मार्केट में जा सकते हैं। अब हमें इसे उल्टी साइड पर पलट लेना है और उसके बाद देखिए तीनों साइड से इसकी हमें सिलाई कर लेनी है इस तरीके से। तो ये देखिए सिलाई हमारी हो गई है। अब हम इसे सीधी साइड पर पलट लेंगे और कॉर्नर को अच्छे से निकाल लेंगे। और साइडों से जो हमने कटिंग की थी उसे हम फोल्ड करके देखिए यहाँ पे हम डोरी भी लगा दिए हैं साइडों में। तो देखिए हमारा प्यारा सा हैंड बैग रेडी हो चुका है। आप इसका इस्तेमाल पैसे रखने के लिए, मोबाइल रखने के लिए कर सकते हैं और आप मार्केट वगैरह जा सकते हैं, या फिर इसका इस्तेमाल आप अलग-अलग तरीक़ों से भी कर सकते हैं। आप इसका यूज बच्चों का पेन पेंसिल वगैरह रखने के लिए भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज के ये तीनों आइडिया आप लोगों को कैसे लगे मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आप भी पैंट की लेंथ कटाते हैं तो उसे टेलर के पास मत छोड़ना, उसे घर पे ज़रूर लाना और नई नई चीज़ें घर पे ज़रूर बनाना। इसके अलावा आप इसका यूज़ अलग-अलग तरीक़ों से भी कर सकते हैं। मैं कुछ आइडिया आप लोगों के साथ यहाँ पे शेयर कर रही हूँ, जिसे देखकर आप अलग अलग तरीक़ों से भी पैंट की जो लेंथ की कटिंग होती है उसका यूज़ कर सकते हैं। छोटे छोटे टुकड़ों को जोड़कर आप नई नई चीज़ें बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा यूजफुल लगा होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक्स करें, शेयर करें और हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.